हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं rakesh jhunjhunwala के जो नए इन्वेस्टमेंट narrative हैं उनके बारे में। देखिए दोस्तों, आप लोग को पता है कि कल यहाँ पे जो rakesh jhunjhunwala जी हैं इनका देहांत हो गया। ओके, जो कि काफ़ी आप कह सकते हैं दुखद खबर है। भारत की मैं बता दूं कि जो टॉप ट्रेडर माने जाते हैं, जो टॉप investor माने जाते हैं, वो हैं दोस्तों ये। अभी दोस्तों इन्होंने अपनी जो अकासा एयर है इसे भी खोला, जहाँ पे ये चीप कॉस्ट पे लोगों को आप कह सकते हैं एयर फ्लाइट की जो फैसिलिटीज़ हैं इसे अवेलेबल करवाए थे। उसके लिए दोस्तों इन्होंने अपनी ही खुद की बनाई हुई यहाँ पे आप कह सकते खुद की मतलब कि अपनी एक अलग यहाँ पे अकासा एयर की फ़्लाइट्स खरीदी और उनकी फैसिलिटीज़ को इतना आप कह सकते हैं चीप रखा, जिनके बेसिस पे जो मिडिल क्लास व्यक्ति भी है वो यहाँ पे इनका फ़ायदा उठा सकता है। अभी पिछले कुछ दिनों में ही इसके ट्रायल्स वगैरह भी हुए थे, एक हफ्ते पहले की बात है। और अब हमें ये जो न्यूज़ है जहाँ पे आप कह सकते हैं इनका देहांत है ये पता लगता है। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ वो चीज़ें डिस्कस करूंगा कि आखिर क्यों यहाँ पे कहा गया rakesh jhunjhunwala को कि जो इन्वेस्टमेंट है वो आप कह सकते हैं उनका भगवान माना गया भारत के अंदर। ओके, भारत के वॉरेन बफेट माने गए थे आप कह सकते हैं rakesh jhunjhunwala, और इनकी नई इन्वेस्टमेंट यहाँ पे narrative रहते हैं। बेसिकली इन्वेस्टमेंट करने के तरीके अलग-अलग रहते हैं, हर इंसान के अलग तरीके, अलग अप्रोच रहता है जिनके बेसिस पे वो इन्वेस्ट करते हैं। कुछ आज ही की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसी ही बातें डिस्कस करूंगा कि आखिर इनका क्या अप्रोच रहा, इन्होंने कैसे ये चीज़ संभाली और कैसे कैसे जो काम है वो इन्होंने करे। देखिए दोस्तों, वीडियो को जो है एंड तक देखिएगा क्योंकि उसके बाद ही आप लोग को समझ में आएगा, अदरवाइज थोड़ी मुश्किल हो जाएगी। और अगर तब भी आपको कोई टर्मिनोलॉजी समझ में नहीं आती है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। देखिए, कुछ भी स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि पिछले दो सालों से अनअकैडमी की परफॉर्मेंस बेहतरीन हमें देखने को मिल रही है। जो टॉपर्स दोस्तों दोस्तों ये हमें अनअकैडमी से बिलोंग होते हुए दिखाई देते हैं। अठारह अगस्त से नए बैचेज स्टार्ट हो जाएंगे सभी अपकमिंग ईयर के, तो आप लोग आसानी से जाके खुद को यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं। उन्नीस अगस्त से दोस्तों मैं बता दूं कि जो प्राइसेस हैं ये इनके जो आप कह सकते हैं कोर्स के जो प्राइसेस हैं ये बढ़ जाएंगे, तो आप लोग जल्दी जाइए और अवेल कीजिए इन ऑफर्स को। साथ ही टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप लोग जो हमारा कोड है STUDY IAS का उसे यूज़ करते हैं तब। सेम दोस्तों बाईस से पच्चीस अगस्त आप लोग के लिए ऑफलाइन मेंस का मॉक टेस्ट रहने वाला है, जो कि होगा दिल्ली, जयपुर और लखनऊ के अंदर। आप लोग जाइए और ख़ुद को यहाँ पे एनरोल कीजिए। बिल्कुल वैसी फैसिलिटीज़ होंगी जैसी आप लोग एग्जाम में देते हैं, वैसा सब कुछ देखने को मिलेगा। ज़ीरो परसेंट की ई एम आई भी है कोर्सेज परचेज करने पे, तो आप लोग को इसका फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए, आपको बहुत मदद मिलेगी। और सी एस सी एश्योर का जरूर फ़ायदा उठाइएगा, इससे भी आपको काफ़ी हेल्प होने वाली है।
अब देखिए दोस्तों, मैं बता दूं कि जिस हिसाब से हमें पता लगा है कि जो Jhunjhunwala जो हैं इनकी आप कह सकते हैं इतनी बढ़िया तरीके से इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज रही है, जो कि आप कह सकते हैं इतने बड़े इंपॉर्टेंट पार्ट ये लोग निभा रहे हैं अभी आप कह सकते हैं जो भारत की ग्रोथ है उसको लेकर। ओके, अभी बता दूं मैं बेसिकली दोस्तों पूरे तरीके से इतने ऑप्टिमिस्ट आदमी, इतना बढ़िया आप कह सकते हैं इनका तरीका, लॉन्ग टर्म इनका पर्सपेक्टिव, जो सोचने के इनके तरीके हैं ये बहुत बढ़िया हैं। देखिए दोस्तों, हमें इनकी डेथ पता लगी कल ही, इनकी मतलब कह सकते हैं डेथ हुई मॉर्निंग में ही। ओके, और दोस्तों ये बहुत बड़ा शौक हमें देखने को मिलता है। कई दशकों से हमें पता लगता है कि जो Jhunjhunwala है ये भारत के मात्र आप कह सकते हैं ऐसे व्यक्ति हैं जो कि मोस्ट सेलिब्रेटेड investor रहे हैं। और मैं बता दूं कि इन सबसे बढ़िया जो इनका तरीका रहा है, जो इनका narrative है, क्योंकि इनकी तरीके से जो आप कह सकते हैं successful और enthusiastic जो इन्वेस्टिंग है इनकी, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ओके, और दोस्तों जो आप कह सकते हैं इनका जो पर्सपेक्टिव है, ये मैं बताऊं आपको, अगर आप लोग इनका इंटरव्यू भी देखेंगे तो भी आपको लगेगा कि हाँ आप कह सकते हैं उनकी जो सोच है वो एक काफ़ी डिफरेंट है। मतलब मैं और आप लोग उन चीज़ों को नहीं सोच पाएंगे जो चीज़ें वो सोच रहे हैं अभी से। ये बहुत बढ़िया चीज़ है और मैं बताऊंगा कि इसकी वजह से ही आदमी इतना ग्रो कर पाता है, इतनी ग्रोथ पा सकता है। अब कैसे दोस्तों इन्होंने इतना पूरा जो कल्चर है अपना equity investment का वो भारत में सेटअप करा। देखिए दोस्तों, अगर बात करें हम लोग equity investment के बारे में तो रिसेंट जो फिनोमेना है जहाँ पे जितने भी retail investor हो गए उनमें यहाँ पे ट्रेडिशनली वो लोग इन्वेस्ट करते हैं bank के fixed deposit के अंदर और जो छोटी मोटी यहाँ पे savings schemes होती है उनके अंदर। पर Jhunjhunwala ने दोस्तों यहाँ पे आप कह सकते हैं एक बहुत तगड़ा एग्जाम्पल दिया कि वो लोग equity को संभाल सकते हैं रिस्क से के साथ। Fixed deposit हो गया दोस्तों आप लोग का, यहाँ पे एफडी जब आप बंधवाते हैं तो ये काफ़ी सेफ होती है, कोई आपको नुकसान का कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। पर जो Jhunjhunwala जी का यहाँ पे कह सकते हैं काम था ये ऐसा था जहाँ पे रिस्क बहुत ज़्यादा और उतने ही ज़्यादा यहाँ पे आप लोग को जो यहाँ पे रिटर्न्स मिल रहे हैं वो भी ज़्यादा ही रहे हैं। उन्होंने दोस्तों अपनी सक्सेस से जो retail investor हैं उन्हें भी एनकरेज करा कि वो भी इन्वेस्ट करें stock market के अंदर, जिससे कि कहीं ना कहीं पूरे भारत देश के अंदर जो equity culture है ये बिल्ट होता है और हमें तभी से ही पता लगने को मिलता है। जैसे अभी आप लोगों ने देखा होगा यहाँ पे एक मूवी भी आई, ओके, जहाँ पे हर्षद मेहता वाली मूवी के अंदर हमें पता लगता है, वहाँ से लोगों के अंदर एक क्रेज़ आया, एक नया यहाँ पे ट्रेंड निकल के आता है कि हर इंसान stock market में इन्वेस्ट कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। पर दोस्तों मैं बता दूं कि सिर्फ आप कह सकते हैं इन चीज़ों को ही आप कह सकते हैं मायने में नहीं रखा जाता है कि इन्वेस्टिंग हो रही है, ये हो रही है, नहीं हो रही है। पर जो तरीका होता है, जैसा Jhunjhunwala जी का एक काफ़ी डिफरेंट तरीका है, वो एक अलग पर्सपेक्टिव से काम करते हैं, वो भी इंपॉर्टेंट रहता है। और इन सब की वजह से दोस्तों जो कंपनीज़ हैं इनके लिए फंड रेज करना बहुत आसान हो गया, इन्वेस्ट करना अपने manufacturing में, services में वो बहुत आसान हो गया। और हमारी जो economy है इसकी ग्रोथ के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल रहा कि जो लोग हैं वो इस पूरे कल्चर में आए हैं। Rakesh Jhunjhunwala दोस्तों एक पूरे रोल मॉडल निकल के आते हैं जो कि retail investor को अट्रैक्ट करते हैं कि वो अपनी जो equities हैं इन्हें इन्वेस्ट करें और वेल्थ को क्रिएट करें। ओके, पैसा बनाने का यहाँ पे एक नया तरीका जो है वो Jhunjhunwala जी ने अपनी तरफ से दिया।
क्या दोस्तों हमें पता लगता है कि ये पूरे हिसाब से बुल थे मार्केट को लेकर? देखिए वाइडली अगर बात करें हम लोग, ये काफ़ी ज़्यादा एटर्नल ऑप्टिमिस्टिक आदमी थे और Jhunjhunwala को कहा जाता है as an investor for the long term, मतलब कि छोटे टाइम में ये पैसा नहीं लगाते थे। जब दोस्तों हमारी आप कह सकते हैं पूरी इकोनॉमी निगेटिविटी में थी, उस टाइम पे भी यहाँ पे बता दूं कि जो Jhunjhunwala हैं इन्होंने मेंटेन करा अपना पॉजिटिव व्यू, अपने फंडामेंटल्स ऑफ द इकोनॉमिक्स को, और आप कह सकते हैं प्रोपगेट करा इसको काफ़ी ज़्यादा बड़े पैमाने पे। ये दोस्तों retail investor को आप कह सकते हैं एक पॉजिटिविटी देता है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की फिलॉसफी दे रहा होता है दोस्तों, और साथ ही कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं ये अपने narrative को भी मिस कर रहे हैं। ओके, यहाँ हमें पता लगता है बेसिकली, और जिस हिसाब से आप कह सकते हैं इनका तरीका रहा है वो हमेशा सही सेम रहा है, क्योंकि तभी जाके आप कह सकते हैं इन्होंने लॉन्ग टर्म में इतनी बड़ी ग्रोथ हासिल करी है। अब इसके हिसाब से क्या का मतलब इनके हिसाब से क्या है, इनका क्या तरीका है, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए दोस्तों Jhunjhunwala ओपनली एक्सप्रेस करते थे उनके व्यूज़ इन्वेस्टिंग को लेके, कंपनीज को लेके, गवर्नमेंट को लेके, जो इश्यूज़ हैं जो कि उन्हें देखने को मिलते हैं उनके बारे में काफ़ी अच्छा डिस्कस करते थे। ओके, 2019 के अंदर दोस्तों Jhunjhunwala ने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट भी दिया था डेमोक्रेसी को लेके कि वो एक काफ़ी ज़्यादा हिंड्रेंस है भारत की ग्रोथ के लिए। उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो यहाँ पर आप कह सकते हैं अगर India में आती है शॉर्ट कमिंग भी तो भी उनके हिसाब से ठीक रहेगा। उन्होंने बोला कि वो बुलिश हैं India के फंडामेंटल्स को लेके। 2019 के अंदर दोस्तों जब यहाँ पे एनडीए जो है उसको मेजोरिटी नहीं मिली तो आप कह सकते हैं पूरा मार्केट जो था वो भी दिक्कत में आता है, और आप कह सकते हैं उसके बाद जब ट्रबल में आया एनडीए तो यहाँ पे आप कह सकते हैं जब गवर्नमेंट ना बनी तो दिक्कत हमें यहाँ देखने को मिलती है। मार्केट के पार्टिसिपेंट की बात करें, investor की बात करें, तो वो यहाँ पे इस बात को लेके काफ़ी फॉरवर्ड देख रहे होते हैं और उनकी चीज़ों को माना जाता है। मतलब जो इन्वेस्टिंग कल्चर है दोस्तों, वहाँ पे अगर Jhunjhunwala जी ने कुछ कह दिया तो ये आप मान लीजिए कि बहुत आप कह सकते हैं तगड़ा इनका इंपैक्ट रहने वाला है, लोग इनकी बात सुनते हैं। अब मैं बता दूं कि आखिर किस तरीके से इन्होंने इस ट्रेंड को पकड़ा या फिर कैसे ये जो ट्रेंड है ये इनके तरफ आता है या इन्होंने क्रिएट करा। देखिए Jhunjhunwala जो है उन्हें कहा जाता है as a Warren Buffett of India. काफ़ी सारे इनके जो इनके पोर्टफोलियो हैं दोस्तों ये हमें देखने को मिलते हैं जो कि investors के लिए हैं, मार्केट पार्टिसिपेंट्स के लिए हैं। जो investor है दोस्तों वो यहाँ पे कंपनीज को देखते हैं जिन पे Jhunjhunwala स्टेक ले रहे हैं और वो भी सेम काम करते हैं जिनसे कि उन्हें फ़ायदा हो, क्योंकि आप कह सकते हैं इतना बड़ा आदमी अगर कहीं पे पैसा लगा रहा है तो ये हम मान सकते हैं कि ये बहुत बड़ी चीज़ है। सेम दोस्तों हमें यहाँ पे देखने को मिलता है इन्वेस्टमेंट जब टाटा मोटर्स में 2020 में हुई थी, पेंडेमिक के दौरान भी, तब भी दोस्तों मैं बता दूं कि सबसे बड़े investor थे वो ऐसा करने वाले। ओके, और साथ ही दोस्तों जो कंपनी थी उनको भी एक मौका मिला कि वो दोबारा अपने पाथ पे आ सकें और एक मेजर ग्रोथ जो थी उन्होंने अपनी सेल्स में भी दिखाई थी। नियरली दोस्तों यहाँ पे 5 गुना ज़्यादा उनकी सेल्स हुई थी। जो retail investor हैं दोस्तों उन्होंने भी फॉलो करा Jhunjhunwala को और इन्वेस्ट करा ही टाटा मोटर्स के इन्वेस्ट, उनके स्टॉक्स के अंदर। ये बातें जो कि हमें पता लगती हैं और इस तरीके से आपको बता दूं कि जैसा आप चाहते हैं Jhunjhunwala वैसा वो कर सकते हैं, क्योंकि लोग इनको देख के इंस्पायर होते हैं और इनका सही डिसीजन ही आप कह सकते हैं काफ़ी कुछ सही लेके चलता है।
आई होप दोस्तों कि अब आपको चीज़ें जो हैं वो क्लियर हुई होंगी कि किस तरीके से जो इनका अलग तरीका रहा, बुलिश रहने का तरीका, एक कंसिस्टेंट रहने का तरीका, ये काफ़ी आप कह सकते हैं इंप्रेसिव है और यहाँ से हमें काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलता है। आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छे टॉपिक के साथ। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इनकी बायोग्राफी भी कवर करूं, ओके, इनकी आप कह सकते हैं पूरे तरीके से कहानी कवर करूं, हिस्ट्री कवर करूं, कैसे ये इतने बड़े हुए, तो आप लोग को बताना पड़ेगा कमेंट सेक्शन के अंदर। उसके बाद ही मैं आप लोग के लिए एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊँगा with best quality content. Okay दोस्तों, आज की वीडियो के लिए इतना ही। Till then take care and have a nice day.